नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राघव शर्मा रमन, यूट्यूब चैनल Jai Ghosh की तरफ से। आज मैं गाजीपुर जिला के पश्चिमांचल क्षेत्र के जखनिया विधानसभा और सादात ब्लॉक के अंतर्गत वृंदावन गांव में रामचंद्र कवि जी के घर पहुंचा हुआ हूं। रामचंद्र जी कवि बहुत ही पुराने कवि एवं गायक हैं और बिरहा तथा लोक विधाओं पर इनकी बहुत अच्छी पकड़ है। इन्होंने बहुत सी कविताएं और रचनाएं लिखी हैं। आपका गाजीपुर से क्या संबंध है?
ये गाज़ीपुर हमारा हृदय है।
हृदय?
जी हाँ।
हाँ हाँ।
यहाँ बहुत सारी बहुत सारी जो है स्मृतियाँ यहाँ अच्छी अच्छी हैं।
जी जी।
यहाँ अच्छे अच्छे श्रेष्ठ श्रेष्ठ विद्वान लेखक कवि हुए हैं यहाँ।
अच्छा अच्छा।
इसकी गरिमा गाज़ीपुर की बहुत अच्छी है।
गाजीपुर की पहचान कैसे है?
गाज़ीपुर की पहचान हम आपको वो कविता में बता देंगे, बिरहा में बता देंगे।
ठीक है ठीक है।
जी।
हाँ साथियों, गाजीपुर की पहचान मैं बताना चाहूँगा। गाजीपुर शहीदों की धरती है, क्रांतिकारियों की धरती है और ये जो है न, आपके स्वतंत्रता सेनानियों की धरती है, ऋषियों महर्षियों की धरती है।
जी। जी। हम्म, हम्म,
कण्व ऋषि आए, दुर्वासा ऋषि आए, विश्वामित्र आए, जमदग्नि आए, गाधी ऋषि आए, सारे लोग आए हैं।
जी।
तो मैं चाहूँगा कि कवि जी कोई रचना ऐसी हो जो गाजीपुर के गौरव से संबंधित हो तो उसको सुनाएं। आपकी रचना जो आप बता रहे थे उसका क्या नाम है?
जी, गाज़ीपुर गरिमा।
हाँ ठीक है, बहुत अच्छा। गाजीपुर गरिमा को आप सुनिए।
जी सुन लें। याद गाज़ीपुर की जब आती, छाती फूल दून हो जाती, थाती बचा के रखे हैं यहाँ के लोग।
थोड़ा तेज।
गरिमा गाज़ीपुर कर निरख निरख बनमाली झूमना, हमें गर्व गाज़ीपुर में पैदा होने का भारी। गाधि ऋषि और जमदग्नि बाबा की धरती न्यारी प्यारी, कण्व ऋषि के कुटिया यहीं निराली झूमना। शेरशाह से हार मान कर बचा हुमायूं आके, सरवन जी को बचा न पाए दशरथ बाण चला के आके लाड कारनवाली से यहीं दमहारी झूमना।
हम्म।
भीतरी की गरिमा देखो स्कंद गुप्त की थाती, भीतरी की गरिमा देखो स्कंद गुप्त की थाती।
बहुत अच्छा।
शेरपुर गहमर के लोग चलते हैं फुला के छाती, खादी पहिर पहिर कंधे पर लिए दुई नाली झूमना।
वाह भाई वाह।
नंदगंज सुगर मिली और देवकली पंप के पानी, जिसकी सुविधा से किसान सब चलते सीना तानी।
हम्म।
बालक नौजवान खेतिहर के घरे घर वाली झूमना।
हम्म हम्म।
अफीम फैक्ट्री और इत्र रखते दुनिया में माने, अफीम फैक्ट्री और इत्र रखते दुनिया में माने।
हम्म।
पूरब गंगा और गोमती दक्षिण में पहचाने, माने या ना माने शायर सिंह सवाली झूमना।
इसके बाद गरिमा गाजीपुर के निरख निरख बनमाली झूमना। पूर्वोत्तर रेलवे पास गुलजार जखनिया बस्ती।
हम्म।
पूर्वोत्तर रेलवे पास गुलजार जखनिया बस्ती। धामपुर के हमीद हैं सारे भारत की हस्ती मस्ती ले सड़क या नहर भुड़कुड़ा वाली झूमना।
वाह भाई।
जहाँ पे बूला किनारा बाबा भीखा की ज्योति। जहाँ पे बूला किनाराम बाबा जो भीखा की ज्योति। उसके पश्चिम हथियाराम गूथल संतों की मोती होती सुबह शाम हर हर बम बम हन ध्वन ज्वाली झूमना। आजमगढ़ गाजीपुर की सीमा है बेसोधारा। वहीं किनारे हथियाराम के गुरुकुल ये सहारा सारा जुटल सा, सारा टूटल जुटल सारा जुटल सहारा रामचंद्र पौहारी झूमना। धन्यवाद।
साथियों, अभी रामचंद्र कवि जी से गरिमा गाजीपुर सुन रहे थे। इन्होंने बहुत अच्छा शब्दों का संयोजन किया है और गाजीपुर के गौरव के रूप में जो ऐतिहासिक इन्होंने दृश्यांकन किया है, ये अपने आप में काबिल तारीफ़ है। और मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कवि जी। आपकी उम्र सत्तर हो गई है, अब सौ साल जीजिए और इस तरह से समाज को और गायकों को विशेष रूप से आप मार्गदर्शन करिए।
जी।
कवि जी, आपके बगल में बहुत अच्छे अच्छे कवि और स्टार कवि भी हैं।
जी हाँ। जी जी।
आपके यहाँ विजय लाल यादव जी भी आप ही के क्षेत्र से हैं ना?
जी हाँ विजय लाल दिनेश यादव ये हमारे क्षेत्र से हैं।
हाँ।
आ, जी हाँ कवि भी हैं प्यारे लाल प्यारे लाल भाई हैं।
और एक कवि भी हैं प्यारे लाल जी। हाँ।
और चंद्रिका कवि जी तो भाई चले गए इस देश से हैं।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
तो इसलिए जो है हमारे अखाड़े में इस समय बाबू राम जी है इस अखाड़े को संभाल रहे हैं।
हाँ।
राम फिर कभी रहे देवकी नंदन रहे और और बाबू राम इस समय प्रेजेंट में हैं।
जी जी जी। जी जी जी।
इसलिए जो है हमारा अखाड़ा भी चलता है अच्छे अच्छे गायक भी इसमें हैं।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। तो ये लोग पूरे भारतीय जीवन जो शैली है गायन की आ, मेरे हिसाब से प्यारेलाल कवि जी जो अश्लील कवियों के श्रेणी में आ गए और जो उनके भतीजे या भाई जो भी लगेंगे प्यारे लाल वो विजय जी और वो क्या दिनेश लाल निरहुआ जिसको कहा जाता है ये पूरी भारत में गंदगी फैला रहे हैं इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे इनको?
जी जी जी। श्रेणी में आ गए <laughs> हाँ विजय यादव दिनेश लाल निरहुआ निरहुआ जिसको कहा जाता है। कोई गंदगी सर नहीं है ऐसा है कि मनोरंजन के तरीके बदलते जा रहे हैं।
हाँ।
मनोरंजन के तरीके बदलते जा रहे हैं समाज बदलता जा रहा है।
हाँ।
लोग जिसको लाइक कर रहे हैं जिसको पसंद कर रहे हैं अब उसको गायक नहीं गाएगा कभी नहीं लिखेगा तो पेट पर्दे का सवाल दिक्कत
हाँ। नहीं आपने अभी पहले कहा था कि अर्थ युग है और पश्चिमी सभ्यता की वजह से ऐसा हो रहा है।
जी हाँ अर्थ युग है। जी हाँ।
लेकिन ये बताइए कि जो निरहू गाना गाते हैं निरहू गाना जो गाते हैं वो लोकगीत और बिरहा का कोई अंग थोड़ी है वो।
जी जी। जी नहीं ठीक।
ये ये जो है अपने को हाईलाइट करने के लिए ऐसा करते हैं लोग या पैसा के लिए करते हैं?
जी हाँ। जी सही हाईलाइट तो होते ही हैं लोग लेकिन इससे अर्थ भी जुटा हुआ है सर।
हम्म। हाँ वो तो मैं मान रहा हूँ।
हाँ अर्थ भी जुटा हुआ है शोहरत भी जुटी हुई है इसी से मर्यादा इसको समझते हैं लोग।
हाँ। तो ऐसे लोग जब हाईलाइट होंगे तो अच्छे कलाकारों का कौन कदर करेगा हमको बताइए।
जी वैसे तो साहित्य में चाहे गीत में चाहे संगीत में अच्छे अच्छे लोगों की बहुत सारी रचनाएँ बहुत सारी कविताएँ बहुत सारे गीतें आज विलुप्त होती नज़र आ रही हैं।
हम्म। आप बताइए कि इन लोगों की वजह से जो लोकगीत बिरहा के श्रोता थे सुनने वाले थे उनकी कमी आई है कि नहीं आई है?
जी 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 जी। जी कमी तो
कमी इसलिए आई है कि वो परिवार में सुन नहीं सकते।
जी हाँ हाँ।
आप क्या सुनने वाले सब नौजवान तो है नहीं?
नहीं सभी लोग सुनते हैं सर।
सभी लोग सुनते थे ना लेकिन आप जैसे लोग सुनेंगे?
जी हाँ। ये नहीं सुन पाएँगे नहीं सुनेंगे।
चालीस के बाद वाले नहीं सुनेंगे। इनके नाचने गाने वाले ज़्यादा सुनते हैं।
जी जी।
तो निरहू जी को आप कुछ संदेश दीजिए या प्यारे लाल जी को कुछ संदेश दीजिए।
तो तो कवि जी हैं जी वो सांसद भी हैं हिंदुस्तान की सबसे ऊँची कुर्सी पर भी पहुँच गए हैं कोई बात तो है नहीं लेकिन प्यारे लाल कवि जी हैं जो गायक मांगेगा जो गायक मांगेगा जो आप भोजन करेंगे आप चाहे शाकाहारी हो चाहे मांसाहारी हो उसी तरीके से नहीं डर नहीं डर नहीं।
हाँ वो इस समय सांसद भी हैं। जी। जी हाँ। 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 नहीं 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 आप आप जो है कहीं ना कहीं प्रेरित है डर करके बोल रहे हैं। आप एक शब्द में बोलिए कि इनको ऐसा गाना नहीं लिखना चाहिए या निरहू जी को ऐसा गाना नहीं वो करना चाहिए।
नहीं।
हाँ उनको ऐसा लिखना नहीं चाहिए उनको ऐसा गाना नहीं चाहिए बोलिए आप।
जी ऐसा ऐसा है ऐसा है सर ना कि समाज की मांग को देख करके कवि और गायक चलते हैं साहब जो समाज माँगता है अब वो चाहे जो कुछ भी हो अश्लील हो या सलील हो अब समाज को देख कर ही लोग चलते हैं गायक लोग।
हाँ। हाँ। हाँ।
चाहे हर लोग चलते हैं चाहे वो संगीत का दायरा चाहे जो भी हो तो चाहे वो सिनेमा का हो चाहे किसी भी विधि का हो वो लोग समाज को देख के ही चलते हैं। समाज की मांग है उसी मांग पर लोग चलते हैं।
अच्छा ठीक है ये बताइए कि ओम प्रकाश यादव जी भी हैं परशुराम भी हैं रामदेव जी भी गाते थे तो वो भी तो चाहते थे लेकिन ऐसा कभी उन्होंने समझौता किया?
जी हाँ हाँ। हाँ जी हाँ। अरे भाई सब लोग गाते हैं। नहीं नहीं अरे भाई, रामदेव भैया हीरालाल भैया गुल्लू भैया ये सब लोग जो थे उच्च कोट के अभी एक तरह से मानते हैं कि गाय गायक को कोई स्थान तो मिला नहीं लेकिन मिला है एक दार्शनिक ढंग से लोग गाते थे कि इसमें बहन बेटी माँ भाई बंधु परिवार सब लोग इस गीत को सुने और इससे कुछ प्रेरणा लें समाज में।
हाँ। हाँ। गायक थे। हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ। ले। हाँ हाँ हाँ।
ऐसे गाते थे। आज तो है परिवेश ऐसा बदल गया है कि अगर निरहू न गावें प्यारे लाल न लिखें तो समाज में कहेंगे कि वो सब गड़बड़ है सड़बड़ है कोई कोई दम नहीं है लोगों में।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए जो है सर क्या हम बतावें?
तो इस विधा को विलुप्त करने में इन लोगों का पूरा रोल चल रहा है।
विसंगतियाँ <laughs> नहीं रोल नहीं सर ख़त्म तो नहीं होना चाहिए ना होगा।
कि ये जल्दी से जल्दी खत्म हो जाए यही ना मतलब? हाँ।
होगा नहीं लेकिन हम देखिए रेल की जैसे पटरियाँ बदलती हैं वैसे बदल जाएँगे।
हाँ हाँ।
हम लोग भी बदलेंगे हमारे लोग भी बदलेंगे हमारे कवि भी हैं।
कहीं ना कहीं से आपकी बात जो है वहाँ तक पहुँचेगी।
जी हाँ।
उनके जो श्रोता हैं या उनके जो गायक हैं, उनके कुल गुरु से संबंधित हैं या उनके घराने से संबंधित हैं, ये बात तो पहुंचेगी ही कि रामचंद्र कवि ने कहा था।
जी जी हाँ। जी। जी हाँ। जी। जी हाँ। जी।
तो रामचंद्र कवि जी उनके स्वर में स्वर मिला के बोल रहे हैं तो अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि आप सत्तर वर्ष के हो गए हैं और उस दे उस ज़माने को देखा है जिस समय बुल्लू गाते थे, हैं?
जी हाँ जी गाते थे।
हीरा गाते थे, रामदेव गाते थे, क्या वो ऐसा गाते थे?
जी हाँ अरे भाई। नहीं सर वो वो लोग जो गाते थे वो गाते थे।
हम्म।
और सारे लोग सुनते थे और मजमा लगता था।
हाँ।
आज कहाँ मजमा लग रहा है उतना, लेकिन लगता था मजमा और लोग गाते थे, लोग प्रेरणा लेकर रात रात रातों रात जागे रहा करते थे और सुनते थे।
कहाँ लग रहा है? ठीक।
लोगों को बधाइयाँ मिलती थी, सारे शोहरत मिलती थी।
हम्म हम्म।
आज भी यश भारती से लोग पुरस्कृत हैं।
हाँ हाँ विजय निरहू जी हैं निरहू जी।
आ, वो ही निरहू जी भी हैं, हीरा भैया भी हैं, सारे लोग भी हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
तो बिरहा का एक अथवा रहा है, लेकिन थोड़ा सा विचारों में कटुता कहीं कहीं लोगों को आ गई है, जिससे इसको कहीं हीन भाव से देखा जा रहा है लोगों के नज़र से।
हम्म हम्म हम्म।
देखना नहीं चाहिए, क्योंकि हमारी ये संस्कृति से जुड़ी हुई व्यवस्था है। हम कोई ऊट पटांग नहीं हैं, हम कहीं में भूले भटके थोड़े हैं, लेकिन अब समाज की मानसिकता कुछ हर विषय पर जो है लोगों की भिन्न भिन्न मानसिकताएँ हैं, तो उसके लिए हम क्या करें।
हाँ हाँ। हम्म। चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, जो समय की मांग है उसके हिसाब से कवि और जो है गायक परोस रहे हैं, लेकिन इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होगा अब भविष्य बताएगा।
जी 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 हाँ, पर उसने क्या करें जो है। अब हो ही रहा है सब भविष्य क्या।
और ऐसा ना हो कि ये विधा ही विलुप्त हो जाए।
नहीं।
साथियों, मैं रामचंद्र कवि जी जो पुराने गायक कलाकार और आपके लेखक भी रहे हैं, मैंने इनसे कुछ इंटरव्यू लिया, आपके सामने रखा और इस वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, Jai Ghosh.